हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुभव, आप देख रहे हैं Unique AppSites और आज की इस वीडियो के अंदर मैं Constitution of India, Law & Engineering के आपको Important Questions या फिर topics बताने वाला हूं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो यूनिट नंबर वन है, यूनिट नंबर वन का नाम है basic information about Indian constitution. इसके अंदर टोटल छः topics है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है गवर्नमेंट एक्ट 1935, सेकंड टॉपिक है features of constitution of India, third topic है preamble and its significance, fourth topic है फंडामेंटल राइट्स, फिफ्थ टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, सिक्स्थ टॉपिक है इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947। इसके आगे फिर हम जंप करते हैं यूनिट नंबर टू की तरफ और यूनिट नंबर टू का नाम है यूनियन एंड स्टेट एग्जीक्यूटिव। इसके अंदर टोटल चार topics हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसे हम पी आई एल भी बोलते हैं। फिर है power and function of president और प्राइम मिनिस्टर Of India. दोस्तों यहाँ पे क्या है कि पावर ऑफ फंक्शंस जो है यहाँ पे प्रेसिडेंट और या फिर प्राइम मिनिस्टर के दोनों की ही पूछे जा सकते हैं, तो आप दोनों के ही पावर ऑफ फंक्शंस दोनों पढ़ लीजिएगा। फिर है compare Indian president and USA president. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंडियन प्रेसिडेंट और यूएसए प्रेसिडेंट के अंदर बीच में डिफरेंस क्या है। फिर है आपका राज्यसभा एंड लोकसभा। दोस्तों राज्यसभा और लोकसभा के बीच में आप सारी इन्फॉर्मेशन जितनी भी है वो सारी पढ़ लीजिएगा। आ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कि कितने नंबर ऑफ मेंबर्स होते हैं, कितना टेन्योर होता है, ये सारी चीज़ें। फिर हम जंप करते हैं यूनिट नंबर थ्री की तरफ और यूनिट नंबर थ्री का नाम है basic information about legal system. इसके अंदर टोटल चार topics है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है कोर्ट स्ट्रक्चर। कोर्ट स्ट्रक्चर मतलब district court, supreme court, high court, इनके क्या स्ट्रक्चर होता है, किस बिहाफ पे ये जजमेंट देते हैं, जो भी है। फिर है आपका ट्राइब्यूनल्स एंड इट्स नीड, फिर है आर्बिट्रेशन एंड इट्स टाइप, फिर है source of source of law. फिर हम जंप करते हैं यूनिट नंबर फोर की तरफ और यूनिट नंबर फोर का नाम है intellectual property laws and regulations to information. इसके अंदर टोटल चार topics है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला है कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट, दूसरा है intellectual property right and category, फिर उसके बाद है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 एंड इट्स लिमिटेशंस, और चौथा है आरटीआई एक्ट 2005। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को, और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। तो इसी के साथ हम फिर हम जंप करते हैं यूनिट नंबर फाइव की तरफ और यूनिट नंबर फाइव का जो नाम है वो है business organisations and e governance. दोस्तों ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके अंदर से बहुत ईजी और बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला है company act 2013 and its features, फिर सेकंड टॉपिक है आपका e governance and its types. फिर थर्ड जो आपका टॉपिक है वो है features of partnership and types of partners. और fourth and the last topic है sole trader and its advantages. तो दोस्तों ये थे यूनिट नंबर वन से लेकर के यूनिट नंबर फाइव तक के सबसे ज़्यादा important topics, जिसमें से सबसे ज़्यादा आने के चांसेस होते हैं और सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। लेकिन फिर भी एज अ प्रिकॉशन आप जितने ज़्यादा topics को कवर कर सकते हो उतने ज़्यादा topics को कवर करके जाइएगा। टू मार्कर्स को याद से कर लीजिएगा क्योंकि बीस नंबर के वही आते हैं अगर सौ नंबर का पेपर होता है तो। तो उससे आपको एक पूरी यूनिट का एक समराइज्ड वे में आइडिया भी लग जाता है कि यूनिट के अंदर क्या-क्या है। और all the best for the examination. Please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, बहुत मोटिवेशन मिलता है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को। और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए अगर आपको किसी चीज़ की हेल्प चाहिए, कोई कंटेंट चाहिए, नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए या कोई किसी भी बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching unique appsites.